तो दोस्तों आज मैं आपको लिए चल रहा हूँ अदवानी से पॉड़े के बीच की जर्णी और ये है करीब 17 किलोमेटर का रास्ता अनकट पूरा रास्ता तो बने रहे गा मेरे साथ यूँ तो उत्राखंड में खूबसूरत जगों की भरमार है लेकिन पहाडों और जंगलों से घिरा अदवानी एक बहुत यूनीक लोकेशन है अदवानी से पॉड़ी के बीच में लगबग 17 किलोमेटर की एक वेल कनेक्टेड रोड है यहाँ पर एक रेस्ट हाउस भी है जो ठहरने की सविधा भी प्रदान करता है आस-पास के अलाखों के तुलना में यहाँ काफी ठंड पड़ती है और यह नाग देव फॉरस्ट रेंज के अंतरगत आता है यहाँ से करीब एक किलोमीटर दूर 7200 फीट याने के करीब 200 मीटर की उचाई परस्थित रानीगड एथिहासिक दृष्टी से बहुत ही इंपॉर्टन्ट है रानीगड में एक पवित्र शिव मंदिर है जिसे आदेशवर महादेव कहते हैं और हर साल जुलाई में यहाँ पहले सुमवार एक मिला आयजित किया जाता है जिसमें आसपास के इलाकों के कई लोग शामिल होते हैं यहाँ से हिमालेन रेंज की मनमोहक बर्फ से ढकी हुई चोटियां दिखती हैं और बर्ड वाचर्स के लिए यह एक पैराडाइस है जैसे कि आप देख सकते हैं कि रोड के दोनों तरफ ओक ट्रीज हैं जिने लोकल भाषा गडवाली में हम कहते हैं बांच के पैड़ हैं दोस्तों बांच के पैड़ की यह खासियत होती है कि यह अपनी जड़ों में बहुत सारा पानी इकटा कर लेता है जिससे कि आसपास के एरियाज में पानी की बिलकुल भी कमी नहीं होती यानि कि ऐसे फॉरस्ट जहां पर ओक ट्रीज होते हैं पानी भरपूर मात्रा में होता है यह देखिए मोटर साइकल जा रही है बाइक चलाने का तो यहां कुछ अलागी मज़ा है आपको 360 डिग्रीज पैनोरमिक व्यू मिलेगा आसपास इतने सारे पेड़ हैं कि सूरज की रोशनी भी चंचन के आ रही है दोस्तों जंगल इतना घना है कि आसपास के गाउं में लेपर्ड यानि कि जिसे हम लोकली बाग कहते हैं और रीक यानि कि भालू का आना एक आम बात है और यहां उपर इस चोटी से लेफ साइड में नीचे कई गाउं दिखते हैं जिसमें नगोली, खपरोली, बन गाउं इत्यादी हैं यहां से पॉड़ी करीब 17 किलो मिटर की दूरी पर है तो इस स्पीड से हमें करीब 40 से 45 मिनिट लगेंगे पॉड़ी पहुंचते पहुंचते अपर लगे कारी किव अम्मड़ी पॉड़ी पॉड़ी पहुंचते लगेंगे इसको उपसूरत गुमावदार रास्ते के नजारे दिखाते दिखाते मैं आपको पॉड़ी के असपरस और भी जो टोरिस स्पॉट्स हैं और जिनको आप एक दिन में कवर कर सकते हैं उनके बारे में इंफोर्मेशन दूँगा पॉड़ी तूटर आप कर दोर्मेशन दूड़ी स्वाओ कॉड पॉड़ी ओ गॉड़ी अजार रा पॉड़ी इस समया था सुट्ट पॉड़ूी पॉड़ी इस फिज्साने दोड़िदेगे लिए मिद्साट इस्ट एफिद्ट बॉड़ी ओड़़ी अव्य। थाने विद वंडर पूंच, गंगोतरी गूप, केदार्ना, चौकमबा, नंदादेवी और तुर्शूल can be seen from any point of the city. The city is blessed with a number of picnic spots surrounded by Deodar forests and filled with natural beauty like Ransi, Khandolia, Nagdev, Jhandidhar, etc. The main temples of the city are Khandolia Devta, Lakshmi Narayan Temple, King Kaleshwar Mahadev and Hanuman Mandir. Every year a Bhandara is organized in the premises of the temple of the Khandolia Devta and thousands of people from Pauri and nearby villages participate. By road, Pauri is well connected on NH 119 with major destinations of Uttarakhand. Nearest airport is Jolly Granta Airport near Dehradun and the nearest railway station is Kordwar, situated at around 101 kilometers from Pauri. Regarding weather in Pauri, Pauri experiences a subtemperate climate which remains pleasant throughout the year. Pauri also receives snowfall during winters, changing the town to its picturesque best. Pauri's boring haков at the Bah knocks a beach, or the passa by the dungeons, changing the town to itsви the beach, to the guilty mountain. Pauri's supposed to be a part of the trip and van a land at a beach with a beach. Pauri's involvement is st próxim and tight. Pauri offered up its walls in the northکju, if Mother Wised, Khandi offers a chance of being on your bible for the tree, to create a ship via Escoe風. Pauri's Pontius XXX-Tree Pier Cleavens XX balcony झाल को झाल पाओडेज अलव हैं वार्ड बाओड खुरी, रानिगर्ड और किर्सू स्सफ्कालद आजे फिर्सू अपंडरी अपनारमिक विव से इंतल हिमालेख इंट्रे इंट रॉ अट्रावश्ट अट्राव फड़ी गुड़ पाट्राव जाया सम्टस्ट मुड़िश तूर्स प्रह्राजिए और बार डिव कि अच्रिव भ्रेज पीज अच्रिव बारी इस लोगते रांगे हैं आफ पारी अन वतफिट बारी अगिए अच्रिव टो इस अ किर्सू टानी पीज़ फ्री पॉलुश टूली टेंट प्रुटिय अच्छिव ट्रीज वे र्टार जित अच्र पे प्सकार प्सकार दोग प्सकार है कर दो प्रवाण है बोलो झाल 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 झाल